8, 9 और 25 का HCF एंड LCM कैसे निकालें अभी हम समझेंगे। बिल्कुल आसान तरीका रहने वाले हैं। तो 8 के गुणनखंड करेंगे। यहाँ पर कौन सा विधि काम में लेना, अभाज्य गुणनखंड विधि। 9 के गुणनखंड कर दिए कितना आ गया, तीन गुणा तीन। पच्चीस के गुणनखंड कर दिया कितना आ गया, पाँच गुणा पाँच। इसको ऐसा लिख सकते हैं, दो की घात तीन, इसको तीन की घात दो। कैसे, तीन दो बार है, जितनी बार है आपका उतना उसका घात हो जाएगा। पाँच कितना, दो बार है तो पाँच की घात दो। हमें क्या चाहिए, HCF। एक छोटी सी ट्रिक बताना चाहूँगा, इसका फुल फॉर्म याद करो, क्या होता है, हाईएस्ट कॉमन फैक्टर। यानी HCF में आपको क्या लेना है, कॉमन फैक्टर लेना है। और कौन सा कॉमन फैक्टर लेना है, जिसका कॉमन फैक्टर लेना है और उसका न्यूनतम घात लेना है, मिनिमम पावर लेना है, ठीक है। अब देखिए कॉमन फैक्टर क्या होता है, ऐसा फैक्टर जो यहाँ भी हो, यहाँ भी हो, यहाँ भी हो। यहाँ तो मुझे कोई भी ऐसा फैक्टर नहीं दिखाई दे रहा है जो कि तीनों में कॉमन हो। जैसे दो केवल यहाँ है, तीन केवल यहाँ है, पाँच केवल यहाँ है। ऐसी स्थिति में आपका HCF कितना बनता है, वन बनता है। LCM में सभी फैक्टर लेना है और ध्यान क्या रखना है, उसका हम अधिकतम घात लेंगे। क्या लेंगे, अधिकतम घात लेंगे। तो जैसे दो एक फैक्टर है, इसका अधिकतम घात कितना है, तीन। तीन एक फैक्टर है, इसका अधिकतम घात कितना है, दो। पाँच एक फैक्टर, इसका अधिकतम घात कितना है, दो। अब हमने इनका गुणा कर देना है, तो कितना आ गया ये आपका, अट्ठारह सौ आ गया, ठीक है। तो इस प्रकार से हमारा LCM एंड HCF हमें मिल जाता है।